दोस्तों आ चुका है हमारा पार्सल फ्लिपकार्ट की तरफ से, जो कि है दोस्तों पोको का नया स्मार्टफोन Poco X6 Neo। तो दोस्तों पोको का नया स्मार्टफोन इंडिया के अंदर लॉन्च हो चुका है X6 neo। X6 series के अंदर पहले X6 आया था और X6 Pro आया था और अब आ चुका है दोस्तों X6 neo, जिसका रेट जो है बॉक्स पे तो रेट है बीस हज़ार, लेकिन ये आपको सोलह हज़ार में मिल जाएगा। तो इस वीडियो में मैं इसकी Unboxing करके आपको दिखाऊंगा कैसे फीचर्स मिलते हैं, तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों अनबॉक्स करते ही सबसे पहले आपको येलो कलर में इस तरीके से एक मिनी बॉक्स मिलता है इसमें, जिसमें सिम इजेक्टर टूल लगा हुआ है। अंदर की तरफ इसके कुछ यूज़र मैनुअल और एक कवर मिलता है कुछ इस तरीके से सॉफ्ट फिनिश में, जो कि क्वालिटी में काफ़ी अच्छा है। ब्लैक कलर में phone मिल जाता है। इसके बाद दोस्तों मेरे पास ये ऑरेंज टाइप के कलर में डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। टाइप सी केबल दी गई है, जिसकी लेंथ और क्वालिटी जो है दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है आपको। तो केबल काफ़ी अच्छी दी गई है और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में काफ़ी सॉलिड चार्जर, जो कि एक थर्टी थ्री what का चार्जर है। तो चार्जर आपको फास्ट मिलता है, तैंतीस वॉट का। बिल्ड क्वालिटी आपको सही मिल जाती है इसकी, बाकी स्पीड भी ठीक ठाक मिल जाती है। बाकी अगर थोड़ा सा और ज़्यादा फास्ट होता ना तो काफ़ी बढ़िया रहता, कम से कम जो है पैंतालीस वॉट का चार्जर हो जाता बॉक्स में तो काफ़ी बढ़िया रहता, जो कि आपको सोलह हज़ार इसका रेट जो है देखने को मिलता है। तो बॉक्स के कंटेंट्स ठीक तो दिए गए हैं, लेकिन बिल्कुल ही best भी नहीं मिलते, क्योंकि चार्जर जो है ठीक ठाक मिलता है। ऐसा चार्जर आजकल नौ दस हज़ार के फ़ोन्स के साथ भी मिल जाता है। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इसके अंदर आपको दोस्तों कलर जो है काफ़ी ज़्यादा कमाल का मिलता है। कंप्लीट डिज़ाइन इसका मैं आपको दिखाता हूँ, इसके अंदर आपको कैसा पैटर्न देखने को मिलता है, लाइट के अंदर ये कितना चमकता है, स्क्रैचेस वगैरह की प्रॉब्लम आपको कैसे देखने को मिलेगी। तो देखिए दोस्तों इसका, इसके अंदर आपको जो इस तरीके के डिज़ाइन में आपको दो कैमरे दिए गए हैं, ऊपर नीचे, और जो इसके अंदर आपको रिंग टाइप के देखने को मिलती है, ऐसा लगता है रिंग आपने अलग से लगवा ली इसमें। तो डिज़ाइन जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया, और कैमरे का मॉड्यूल पूरा आपको जो है प्लास्टिक के टाइप का मिलता है और बैक पैनल मिलता है दोस्तों सॉफ्ट मतलब मैट फिनिश में। तो प्लास्टिक के टाइप का जो डिज़ाइन है ना कैमरे के पास से, ये तो सॉफ्ट फिनिश में इसमें स्क्रैचेस आ सकते हैं, थोड़ा जो है मतलब इस तरीके से चिकना टाइप का मिलता है। और नीचे की तरफ आपको जो है दोस्तों ये पूरा पैटर्न मिलता है मैट फिनिश में, तो स्क्रैचेस वगैरह की प्रॉब्लम भी आपको देखने को नहीं मिलेगी। और काफ़ी बढ़िया चीज़ ये है, ये phone बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, तो हल्का मिलता है आपको, बहुत ज़्यादा हैवी नहीं है। तो ये चीज़ आपको काफ़ी बढ़िया इसमें आपको मिल जाती है। कैमरे का डिज़ाइन भी आप देख सकते हैं, और इसके अंदर आपको जो इस तरीके से मल्टीपल कलर्स के इफेक्ट देखने को मिलते हैं। जब आप इसको लाइट में से मूव करेंगे तो यहाँ पे सॉफ्ट फिनिश में, नीचे मैट फिनिश में डिज़ाइन है। तो डिज़ाइन दोस्तों क्वालिटी में भी काफ़ी अच्छा है, लुक वाइज भी काफ़ी बढ़िया और काफ़ी लाइट वेट है, इस वजह से काफ़ी अच्छा हो जाता है। आपको दोस्तों इसका डिज़ाइन कैसा लग रहा है कैसा नहीं, एक्स सिक्स neo आपको कैसा लगा कैसा नहीं, आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे ऐसा ही डिज़ाइन रेडमी के नोट थर्टीन का है, इस तरीके का पैटर्न आपको देखने को मिलता है। अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं इसका कंपैरिजन भी कर दूंगा उसके साथ, तो कमेंट कर दिएगा आप। इसके अलावा दोस्तों चलिए इसको ऑन करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको कैसी मिलती है और चलाने में जो है ये phone आपको कैसा मिलता है, एक्सपीरियंस कैसा है। तो इसके अंदर आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंचज़ के आसपास डिस्प्ले दी गई है, मतलब साढ़े छः इंच से थोड़ी सी और बड़ी डिस्प्ले है। तो डिस्प्ले का साइज़ काफ़ी अच्छा खासा बड़ा मिल जाता है और इसके अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, तो ये चीज़ भी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिलती है। चलिए तो ऑन पेपर है, रियलिटी में मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर आपको जो है कलर्स वगैरह कैसे दिए गए हैं। तो यूज़र इंटरफेस इस तरीके से आपको मिलता है, आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। चलाने में दोस्तों ये पोको के दूसरे स्मार्टफोन्स की तरह ही लगता है, मुझे पर्सनली ठीक ठाक यूज़र इंटरफेस लगता है इसका। बाकी आप कमेंट करके बताइएगा आपको पोको के phone चलाने में कैसे लगते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको जो है सेटिंग्स में चल के दिखाता हूँ मैं आपको रिफ्रेश रेट कितना दिया गया है।
तो यहाँ पे आपको जो है दोस्तों मैक्सिमम रिफ्रेश रेट की जो सेटिंग देखने को मिलती है तो यहाँ पे आप जो है चेंज कर सकते हैं वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ तक। तो स्मूथनेस आपको काफ़ी अच्छी इसके अंदर आपको मिलती है दोस्तों, एक्सपीरियंस जो है काफ़ी स्मूथ मिल जाएगा। तो एक्सपीरियंस तो काफ़ी बढ़िया मिलता है, लेकिन क्वालिटी कैसी है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, इसके अंदर आपको पंच होल कैमरे वाला तो डिज़ाइन मिलता है डिस्प्ले में, और एजिस बेजल्स तो इतने कम मिलते हैं कि मतलब क्या ही कमाल का डिज़ाइन दिया गया है डिस्प्ले के अंदर, आपको मज़ा ही आ जाएगा। बहुत ही ज़्यादा जो है दोस्तों आपको बढ़िया डिज़ाइन मिलता है डिस्प्ले का। पंच होल कैमरे वाला तो डिज़ाइन है, लेकिन एजिस बेजल्स बहुत ही नाके बराबर मिलते हैं, चिन भी बहुत छोटी है। तो दोस्तों डिस्प्ले के डिज़ाइन को लेकर बिल्कुल ही एक नंबर phone है, और जो डिस्प्ले की क्वालिटी है वही सबसे इंपॉर्टेंट है, तो वो चीज़ भी आपको बहुत ही बढ़िया इसके अंदर आपको मिल जाती है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर, डिज़ाइन को लेकर, साइज़ को लेकर सभी चीज़ों में जो है दोस्तों ये पोको एक्स सिक्स जो है काफ़ी अच्छा है, रिफ्रेश रेट भी काफ़ी बढ़िया है, सभी चीज़ें बहुत ही बढ़िया मिलती हैं। तो डिस्प्ले में बिल्कुल एक नंबर phone है ये। मुझे रेट के हिसाब से सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी लगी इसकी। लेफ्ट साइड से देखेंगे तो यहाँ पे आपको सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगा सकते आप, इसके अंदर कमी है। नीचे की तरफ से दोस्तों बाकी आप इसको देखेंगे तो आपको जो है चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक मिल जाता है। नीचे की तरफ से मैं आपको दिखाता हूँ इस तरीके का पैटर्न है दोस्तों, नीचे की तरफ से आप देखते हैं। और जो यहाँ पे आपको स्पीकर दिया गया है, माइक और टाइप सी पोर्ट मिलता है। साइड में देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन है। फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको डिस्प्ले में नहीं मिलता, ये मुझे इसमें कमी लगी, डिस्प्ले में होना चाहिए था, साइड में मिलता है। ऊपर से देखेंगे तो I R blaster भी है, हेडफोन जैक भी है, टीवी एसी वगैरह चला सकते हैं, नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है और इसके अंदर आपको स्टीरियो स्पीकर्स भी मिलते हैं। रैम और स्टोरेज की बात करें तो इसके अंदर आपको आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज मिलती है। तो एक सौ अट्ठाईस जी बी में से सत्ताईस अट्ठाईस जी बी यार पहले से यूज्ड है, तो मतलब बहुत ही ज़्यादा यूज्ड है इसमें। तो अभी तो मैंने इसको प्रॉपर यूज़ भी नहीं किया और जो है मतलब कुछ एप्लीकेशंस भी इंस्टॉल नहीं करी। तो अट्ठाईस जी बी इसके सिस्टम ने पहले से ही घेर रखी है, मतलब सौ जी बी आपको मिलेगी। यूजुअली ऐसा होता नहीं है, एक सौ आठ, एक सौ नौ जी बी के आसपास ही फ्री मिलती है, सब में बीस जी बी यूज़ रहती है, तो वो चीज़ आपको देखने को मिलती है। और इसके अंदर आपको एंड्रॉइड का थर्टीन वर्जन मिलता है, फोर्टीन तो नहीं दिया गया जो कि होना चाहिए, तो ये तो ये चीज़ भी मुझे थोड़ी सी इसके अंदर जो है थोड़ी डाउन लगी। अपडेटेड वर्जन फोर्टीन होता ऑलरेडी तो काफ़ी बढ़िया रहता, तो वो चीज़ आपको देखने को नहीं मिलती। उम्मीद करते हैं जल्दी इसके अंदर आपको अपडेट देखने को मिल जाए। चलिए इसको रीस्टार्ट करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है वो कैसे मिलती है, प्रोसेसर कौन सा दिया गया है। तो इसके अंदर दोस्तों आपको मिलता है मीडियाटेक का Dimensity six zero eight zero processor. अब दोस्तों अगर आप एक हैवी यूज़र है, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए तो प्रोसेसर इसके अंदर आपको अच्छा मिल जाता है। हैवी यूज़ के अंदर इसमें आपको दिक्कत नहीं होगी, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया मिल जाएगी, तो ये चीज़ भी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। प्रोसेसर इसके अंदर आपको काफ़ी सही दिया गया है। बाकी इस प्राइस रेंज के अंदर जो है दोस्तों ऐसे ही प्रोसेसर आपको तेरह चौदह हज़ार के फ़ोन्स में भी देखने को मिल ही जाता है, तो ये चीज़ ठीक ठाक है, दिक्कत आपको नहीं होगी। रेट के हिसाब से देखा जाए तो आपको जो है ठीक ठाक मिलता है प्रोसेसर, आपको दिक्कत नहीं होगी। बस ये इसी रेंज के अंदर आपको जो है मतलब तेरह चौदह हज़ार में भी जो है दोस्तों ऐसे प्रोसेसर देखने को मिल जाते हैं। अगर थोड़ा और बेटर हो जाता तो काफ़ी बढ़िया रहता। इसके अलावा दोस्तों रीस्टार्ट टेस्ट में आप देख सकते हैं इसने जो इतना टाइम लिया। और दोस्तों इसके अंदर मैं आपको जो कुछ एप्लीकेशंस भी जो है ओपन करके दिखा देता हूँ कैसी सी स्पीड आपको देखने को मिलती है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो पाँच हज़ार एम एच की इसके अंदर आपको बैटरी दी गई है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से इसके अंदर आपको आराम से मिल जाएगा, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। चार्जर जो है तैंतीस वाट का मिल जाता है, तो चार्जिंग स्पीड भी ठीक ठाक देखने को मिल जाएगी।
बाकी दोस्तों ऐप्स ओपनिंग टाइम आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इतना टाइम लग रहा है। स्पीड जो आपको काफ़ी सही मिल जाती है, इसके अंदर दिक्कत नहीं होगी। इसके अलावा दोस्तों बात करें इसके कैमरे के बारे में, इसके अंदर आपको जो है बैक साइड पर तो दो कैमरे दिए गए हैं। नंबर से फ़र्क नहीं पड़ता, दो कैमरे तीन कैमरे, लेकिन क्वालिटी में आपको कैसे मिलते हैं उसके बारे में बात करें तो बैक साइड पर इसमें आपको मेन कैमरा मिलता है हंड्रेड एंड एट एमपी का, वन जीरो एट एमपी का मेन कैमरा दिया गया है। और जो परफॉर्मेंस दोस्तों आपको मिलती है कैमरे की वो काफ़ी बढ़िया इसके अंदर मिल जाती है। कलर्स वगैरह फोटोज़ के काफ़ी बढ़िया देखने को मिलते हैं, तो कैमरे की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है, कलर्स वगैरह भी बढ़िया मिल जाते हैं दोस्तों। तो कलर्स वगैरह आपको काफ़ी बढ़िया दिए गए हैं। पोर्ट्रेट मोड के अंदर भी काफ़ी अच्छे से काम करता है, कैमरे की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है Poco X6 neo के अंदर, तो ये खूबी आपको मिलती है। इसके अलावा दोस्तों ये phone फाइव जी है, तो ये चीज़ भी बढ़िया ही है। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ आपको मिलती हैं पोको के इस नए स्मार्टफोन में। चलिए बात कर लेते हैं आपके लिए सही रहेगा या फिर नहीं, क्या चीज़ इसमें बढ़िया है, क्या चीज़ें ठीक है और क्या चीज़ें आपको जो है थोड़ी डाउन देखने को मिलती है। तो जो चीज़ें बढ़िया है, एक तो डिस्प्ले बहुत कमाल की है, कलर्स वगैरह बढ़िया है, डिज़ाइन बहुत अच्छा है, एक्सपीरियंस काफ़ी बढ़िया मिल जाएगा। तो रेट के हिसाब से डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया, क्वालिटी में भी, रिफ्रेश रेट में भी, साइज़, डिज़ाइन सभी चीज़ों में अगर आपको बढ़िया डिस्प्ले चाहिए तो आप इसको ले सकते हैं। डिज़ाइन अगर आपको बढ़िया चाहिए तो बैक साइड से डिज़ाइन देखने में भी अच्छा है और लाइट वेट भी बहुत है, क्वालिटी में भी सही मिल जाता है, स्क्रैचेस नहीं आएंगे तो सभी चीज़ें बैलेंस मिलती हैं। तो डिज़ाइन को लेकर भी काफ़ी बढ़िया आप इसको ले सकते हैं। बैटरी भी अगर आपको बढ़िया चाहिए तो वो चीज़ भी सही मिल जाती है। रैम और स्टोरेज भी काफ़ी सही दी गई है, फाइव जी phone मिलता है, प्रोसेसर भी सही है, रेट के हिसाब से परफॉर्मेंस भी अच्छी मिल जाएगी, कैमरा भी काफ़ी बढ़िया है, तो क्वालिटी वाइज काफ़ी अच्छा है। बस छोटी छोटी जो कमियां देखने को मिलती हैं, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगा सकते। और जो चार्जर अगर थोड़ा और ज़्यादा फास्ट होता तो काफ़ी बढ़िया रहता, और एंड्रॉइड फोर्टीन होता तो जो मतलब वो चीज़ भी और ज़्यादा बेटर हो जाती। तो दोस्तों क्वालिटी वाइज फिर भी देखा जाए तो रेट के हिसाब से काफ़ी बढ़िया ये फाइव जी phone है और बाकी फीचर्स भी सही हैं। आपको ये कैसा लगा कैसे नहीं कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको इसका कंपैरिजन देखना है किसी और phone के साथ तो वो भी कमेंट करके बताइएगा। मैं कोशिश करूँगा आपकी पसंद की वीडियो लाने की। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छे लगे तो उसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोज़ आप तक पहुँचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर कर दीजिए व्हाट्सएप और फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।